अगर खोने के लिए कुछ भी ना हो तो बहुत ही डेंजरस बन जाता है आज के हमारी मुवी में एक छोटी सी लड़की को किड्नाप कर लिया जाता है और एक परफेक्ट किड्नापिंग है आज मैं आपको इस्प्लेंट करने वाला हूँ हमारा मेंन कैरेक्टर जिसका नाम है जो एक छोटी लड़की की मदर के साथ एक गाड़ी में बेठा हुआ था एक्चुली जो ने इसकी बेटी को किड्नाप कर लिया है अब उसे सब कुछ पैसे मिल चुके है तो ये मदर बहुत ही वरीड होती है उसे लगता है शायद जो ने उसकी बेटी को मार डाला जो ने का मैंने कभी भी किसी भी छोटी लड़की को हर्ट नहीं किया ये मदर जो को मारने लगके जो कहता है हमारे बीच के लास्ट 24 अवर्स अच्छे थे अब ऐसा कुछ भी मत करना जिससे मैं अपना माइंड जेंच कर दू थोड़ी देर में जो को अपने पार्टनर मार्विन का कॉल आया वो फिर मदर को कहता है इस प्लेग्राउंड में तुमारा बेटा खेल रहा है मदर को भी उसका बेटा मिल गया अब नेक सीन में हमें एक हैपी फैमिली दिखाई जाती है मदर का नाम है कैरन फादर का नाम है विल उनकी एक छोटी बेटी है जिसका नाम है एबी विल एक एनस्तेलोजिस्ट डॉक्टर है और एक कॉनफरेंस के लिए अपने प्लेन से जा रहा था क्योंकि उसे वो फ्लाइ करना आता है उसी को छोड़ने के लिए कैरन और एबी उसके साथ आये थे अपनी बेटी से वो बहुत प्यार करता है उसे हग करकर वो प्लेन में बैटके है जाते जाते प्लेन को मूव भी करता है क्योंकि उसकी बेटी को देखना अच्छा लगता है एक बहुत ही happy family है इसके बाद कैरन और Abby ये घर पर आए जैसा इनका हमेशा का routine होता है वैसा है वो continue करते है अचानक से जो और मारवेन ये उसके घर पर बोज़ गए Abby दूसरे room में थी उसे अकिला देख जो और मारवेन उसे बेहुश कर देते है जो घर में रुकता है और मारवेन Abby को लेकर चला गया क्यारन Abby को आवाज लगाती है क्यारन को इस सब के बारे में पता ही नहीं था उसे लगा कि Abby TV देख रही है उसने आवाज लगाया पर Abby का कोई भी आवाज नहीं आया वो सारे घर को चेक करती है पर उसे कुछ भी नहीं दिखता वो बहुत ही ज़ादा डर गई जल्दी से जाकर अपने कबर में से गन निकाल लेती है यहाँ से भागने के लिए दोर के पास आई जहाँ पर लिखा है कि एक बहुत ही बैड आईडिया है उसके पीछे जो खड़ा था कैरन डर कर उस पर गन लगाती है जो गहता है एक बहुत ही बैड आईडिया है तुमारी बेटी मेरे कजन के साथ है अगर हर 30 मिनिट्स में मैंने उसे फिर से कॉल नहीं किया तो तुमारी बेटी को मार डालेगा तुम वरी मत करो एक परफेक्क किड्नैपिंग है जैसा मैं चाहूंगा वैसा है नेक्स 24 अवर्स में होने वाला है कैरन डिस्टब हो चुकी थी और अब भी गन उसकी जोपर थी जो कहता है अगर तुमने शूट किया तो उस गोली से दो लोग मरेंगे मैं और तुमारी बेटी ये सुनकर कैरन शान्त हो गई जो ऑपरजिनेट उठा कर उससे गन ले लेता है जो ने उसे अशूर किया तुमारी बेटी को कुछ भी होने नहीं वाला जीने भी हमें किड्नैप किया था अब वो आराम से खेल रहे है सब पैरेस ने हमारे रूल्स फॉलो किये थे तुम्हें भी वही करना चाहिए इसके बाद वील अपने कॉन्फरेंस में पहुच चुका है नेक्सिन में फिर से हम कैरन और जो देखते है कैरन जो से पुछती है तुम अभी के अभी सब पैसे क्यों निले लेते है जो ने का जनरली कोई भी किड्नैविंग सक्सेस नहीं होती इसका रीजन यहीं होता है कि किड्नैप जल से जल पैसे चाहते है अगर तुमने कुछ भी करने की कोशिश के तो सब कुछ भी गड़ सकता है जो ने कहा नेक्स 24 अवर्स में सब कुछ ठीक हो जाएगा सब कुछ प्लान से चल रहा है कैरन कहती है वो 24 अवर्स जी नहीं सकते उसे अस्तमा है जो कोई इसके बारे में कोई भी आईडा नहीं था कैरन ने उसे प्रूव किया तो वो भी डर जाता है उसने फिर मार्विन को कौल लगाया ये सब प्लान में नहीं था पर फिर भी उसे करना पड़ता है वो मारविण से बुचता है क्या अभी अभी भी जिन्दा है वो सिर्फ बेहोश थी पर अभी भी जिन्दा थी इस सब के जान में जान आई ए कैरन जो से कहती है मुझे उसके पास लेकर चलो उसे हम मेडिशन देखर वापस आ जाएंगे जो बुछता है यह मुझे इसके बदले में क्या मिलेगा क्यारन कहती है तुम जो चाहे वो मैं करने के लिए रेडी हो इसके पैरलल में विल को हम लेक्चर देतावा देख सकते है ओडियंस में एक लेडी थी जो सिर्फ उसे ही देख रही थी वो जब अपने होटेल रूम पहुचा तो वो भी उसके पास आ गए वो उसके साथ इंटिमेट होना चाहती थी विल कहता है कि मैं मैरेड हो यह सब कुछ कर नहीं सकता इस लेडी का नाम था शेरिल और वो कहती है तुम्हारी बेटी को हमने किड्नाप कर लिया है जल्दी से रूम में चलो जो भी मैं कहूंगी यह सब तुम्हें करना पड़ेगा विल जल्दी से भाग कर दोर बन करने की कोशिश करता है पर चेरिल ने उसे कंट्रोल में कर लिया उस पर वो गन लगाती है उसने कहा कि अगर तुमने पुलिस को कॉल किया तो हम तुम्हारी बेटी को मार डालेंगे अगर तुमने मुझे कुछ किया और मैं 30 मिनिट में कॉल आंसर नहीं कर पाई तो भी तुम्हारी बेटी मर जाएगी ये तुम कल जाकर अपने यहाँ के लोकल बैंक से 250K डॉलर्स निकालोगे विल कहता है ये बहुत ही suspicious लगेगा शेरिल कहती कि इसकी वरी मत करो हाँ पता है तुम हमेशा पेंटिंग बाई करते रहते हो यही रीजन तुम बैंक को बता देना विल कहता है मैंने तुमारा फेस देख लिया है तुम मुझे जिन्दा छोड़ नहीं सकते शेरिल कहती है अगर तुमने कुछ भी किया तो मेरा पार्टनर आखकर तुमारी बेटी को मार कर चला जाएगा नेक सेन में हम एबी को मार्विंग के साथ देखते है एबी को होश आया उसकी मदर आसपास नहीं थी तो बहुते डिस्टरब होके मार्विंग उसे समझाता है सिर्फ आज रात के लिए तुम्हें मेरे साथ रहना पड़ेगा एबी बहुत रोती है इसके बाद शेरिल ने जोग को कॉल लगया वो गहती है कि वील ज़रा स्मार्ट है वो ट्रवल क्रेट कर सकता है जो उसे फोन पर बात करता है कहता है तुम्हारी वाईप मेरे पास है अगर तुमने कुछ भी उल्टा सिदा किया तो मैं एक जटके में उसे मार डालूँगा उसने फिर कैरन और विल की बात करवाई कैरन विल से कहती है मैं सब कुछ ठीक कर दूँगी विल जो को एबी की सिच्वेशन समझाने के कोशिश करता है जो निका जैसा मुझे सही लगेगा वैसे ही मैं सब चीज़े करूँगा इसके बाद जो कैरन जाकर एबी को मिलने वाले थे उसे हो मेडिसिन दे देंगे अचानक से एबी को अस्तमा का अटेक आ गया कैरन मार्विन को कहती है कि उसे थोड़ी सी कॉफी दो इससे उसे सही लगेगा थोड़ी देर के लिए ये प्रॉलम सौल हो गया इसके बाद कैरन और जो गाड़ी में थे जो बुशता है तुम डॉक्टर से मिली कैसे थी मुझे गेस करने दो तुम नर्स थी वेल से मिली उसे डॉक्टर बनने के लिए सब पेसे तुमने ही दिये कैरन सबराइस थी जो को इस सब बाते पता है इसके बाद ये एबी के पास भोज गए मार्विन भी एबी को अपने घर से दूर एक स्पॉर्ट पर लेकर आया था कैरन एबी से मिली और एबी रो रही थी कैरन कहती है सब कुछ ठीक हो जाएगा जैसा मार्विन कहेगा वैसा है तुम सब करना अगर बाद रूम जाओगी तो उसके साथ मत जाना वो एबी को उसे कहा रखा है इसके लोकेशन पूछ रही थी पर एबी को कुछ भी पता नहीं इन्होंने मेडीसिन एक्चेंज कर लिये पर कैरन एबी से दूर जाने के लिए बहुत स्ट्रगल करती है जो कहता है कि सब कुछ में ठीक कर रहा हो इस सिच्वेशन को कंट्रोल में ही रखो जो ने विल को कॉल किया उसे मेडीसिन के बारे में बता दिया विल बहुत रिस्टब हो चुका था वो रोने लग गया था शारल उसे टिशुवे पर देती है तो उस पर चेड़ कर उसे हो मारने लगता है शारल के कबड़े फट गए थे तो रुख कया कहता है तुम्हें थो बहुत सारी मार पड़ी है क्या तुम्हें कोई मारा करता है इस सब से निकलने में मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता है शारल कहती है सब कुछ प्लैन के मुदाविद चल रहा है कोई भी प्रॉल्लम नहीं होगा एबी ने जो और मार्विन को बात करते हो सुना था वो किसी केटी की बारे में बात करे थे मार्विन को लगता है कि एबी भी केटी की तरह ही है तो इसके बारे में Abby ने Marvin से पोचा वो बोचती है क्या हो तुम्हारी डॉक्टर थी Marvin कहता है क्यों मेरी family थी इसके बाद Cheryl ने Joe को call लगा कहा कि डॉक्टर ने मुझे मारा है Joe Will से बात करता है कहता है कि ये सुनो उसने Karen को जोर से मारा और कहा मेरी वाइफ को हट मत करना वरना वही मैं तुम्हारी वाइफ के साथ भी करूँगा जो ने कैरन को sorry कहा वो गहता है कि मुझे वो करना ही पड़ा वो इसे मलावेगरा लगा रहा था तब ये उसे किस करने लग गया अचानक से केरन की नेवर वहाँ आज आती है जो गहता है चल दी से उसे यहाँ से बाहर भेज़ दो केरन नेवर से बात करती है पर नेवर ने जो को देख लिया था केरन कहती है जो विल का ही एक कलीक है नेवर ने पुछा तुम विल से मिले कहा थे जो इसके बारे में पता नहीं पाता कैरन कहती है किे Will को नहीं जानाता या मेरा फरेंड है याने कि उसका उसके साथ अफेर चल रहा है उसकी नेबर सपराईस हो गए वो गैती है मुझे पता नहीं था तुम्में और Will में कुछ प्रॉलमस है इसके बाद यहाँ से चली जाती है जो कैरन से कहता है तुम्हारे नेवर अभी भी हमको देख रही है वोशने उसे किस कर लिया और वहाँ कोई भी नहीं था विल शेरिल के बॉड़ी बर एकसकार नोटिस करता है वो गहता है तुम्हें भी एक बेबी है तुम्हें ऐसा कर कैसे सकते हो इसके बाद जो चाहता था कि वो कैरन के साथ इंटिमेट हो कैरन को भी वो जो भी कहता है वो सब करना पड़ेगा वो अपने कपड़े चेंज करने के लिए बेडरूमें गया तभी कैरन इंटरनेट से कॉन्टेक करने की कोशिश करती है पर इसकी वायस कट थी जो के आने के बाद कैरन उससे बुछती है तुमने हमें चूस क्यों किया जो कहता है सब लोग को डॉक्टर होना पड़ता है उनकी वायफ तुम्हारी तरह प्रिटी होने चाहिए कैरन पुछती है हमारे नाम तुम्हें मिले कैसे जो कोई भी आंसर नहीं देना चाहता वो कैरन को अबी के रूम में लेकर गया कहता है अगर तुम चाहती हो कि अबी सही सलामत रहे तुम्हें जो कहूंगा यही सब तुम्हें करना पड़ेगा वो उसे फिर कपड़े निकालने के लिए कहता है क्यारा ने कहा कि मुझे शरम आती है मैं बात्रूम में जाकर निकालती हूँ बात्रूम में उसने सब कुछ चीज़े ढूंडी उसे विल का एक स्कैपल मिल गया यसे अपने कपड़ों में छुपा लेती है इसी के पैरलल में हम देते है कि अबी मार्विन को बताती है मुझे ज़रा भूक लगी है मार्विन उसके लिए पॉपकॉन बना रहा था तबी टीवी के आवाज में एबी जल्दी से वहाँ से भाग गई मार्विन को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चला इसी के पैरलल में कैरन जो के साथ इंटिमेट होने लग गई जब जो का ध्यान नहीं था तो जल्दी से उसकैपल निकाल लेती है उसने स्कैपल जो के आवजार पर लगाया वो कहती है कि मार्विन को कॉल लगाओ वरना तुमारा इंस्ट्रूमेंट में काट दूंगे उसे अभी क्या भी यहां बुलाओ जो मार्विन को कॉल लगाता है पर मार्विन एबी को धूननी पा रहा था वो कॉल उठा था नहीं यह सब बात सुनकर कैरन डिस्टब हो गए जो अपने आपको प्रोटेक करने के लिए कैरन को मारता है पर कैरन ने उसके लेक्स पर एक बड़ी सी जखम कर दी थी वो जल्दी से भाग कर वाथुरूम में गए उसने एबी को कॉल लगा जो की कंट्रोल में आ चुकी थी कैरन ने बात्रूम से वील को मैसेज कर दिया था कहती ही कुछ ना कुछ तो गड़बड है जो तुमें होस्पिटल से जानता है वील के बास एक एनस्टिशिया था वो फिर शेरल के पास आया वो कहता है अगर मैंने तुमें इंजेक किया तुम साज भी लेनी पाऊगी तुमारी सारी बोड़ी पैरलाइज हो जाएगी मुझे तुम बता दो कि मेरी बेटी कहा है शेरल मानती नहीं तो जल्दी से उसे एनस्टिशिया दे ही देता है शेरल को बहुत तकलीफ होती है वो मरने से पहले डॉक्टर ने उसे अनस्टिशिया दिया शेरल कहती है जब तुमने मेरी बेटी को मारा क्या उसे भी ऐसा ही लग रहा था शेरल अपनी बेटी की फोटो विल को दिखाती है विल उसे पहचान लेता है कहता है यह मेरी गल्दी नहीं थी सर्जन ने तो शैरल को यही बताया था विलने का यह एक्च्वल में सर्जन की गल्दी थी पर वो कवर अब करने के लिए उसने सब कुछ मुझ पर डाल दिया मेरी भी एक बेटी है मैं कभी भी ऐसा कुछ कर नहीं सकता जो फिर केरन को उसे मलम पटी करने के लिए कहता है उसे मार्विन को कॉल करने का टाइम हो चुका था पर केरन ने उसे कट किया तो उसे सजाओ दे रहा था कॉल आया नहीं तो मार्विन एबी को मारने वाला था तब ही जो को जड़ा बुरा लगा उसे call कर देता है मार्विन कहता है फेस ऐसा कुछ भी मत करना मैं उसे मारने वाला था इसके बाद हम देखते है शारल ने विल को एबी की approximate location बता दी है विल के contact अच्छे थे उसका फ्रेंज जो टेलीकॉम कमपनी में काम करता था उसे call किया वो कहता है अपने बॉस को बोल कर प्लीज इस नमबर को trace करवाओ पुलिस को call मत करना क्योंकि मेरी बेटी किर्णाब हो चुकी है अब रात बीच चुकी है विल के फ्रेंड को लगता है कि उन्हें पुलिस को call कर देना चाहिए जल्दी से शैरिल फोन कट कर देती है कहती है सब कुछ प्लान की मुताविच चल रहा है अगर कुछ गड़बर हुई तो विल तुमारी बेटी को मार डालेगा इसके बाद जो कैरन को लेकर उनकी लोकेशन पर जा रहा था जो नोटीस करता है कि उनके उपर हिलिकॉप्टर है उसने एक ब्लैंड मनाया वो एक अंडर्गराउंड पार्कें में जाकर दुसरी गाड़ी ले लेता है उसका शक सही था अब नेक्स गाड़ी में उसे कोई भी हिलिकॉप्टर फॉलो नहीं कर रहा नेक्सेन में विल जब बैंक में पैसे लेने के ले गया तो FBI अल्डेडी वहाथ है विल के फ्रेंड ने उन्हें कॉल कर दिया था खेता है सब कुछ ठीक हो जाएगा यह पैसे तुम लेकर जाओ सिर्फ एक वायरलेस माइक तुम पहनना इससे हमें सब कुछ पता चलता रहेगा इसके बाद विल ने शारल को कॉल लगया वो गहता है प्लैन चेंज हो चुका है अब हमारी लोकेशन पर तुम फ्लाइट से आना हम तीनों मिल नहीं सकते हैं शारल कहती तुम ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं अब इस बार क्या हुआ जो गहता है ये सब मेरे रूल से है तुम फॉलो करना मेरे पास तुमारी लिएक सप्राइस है शारल को लगता है जो अब एबी को मार डालेगा वो डर गई थी वो डिरेक्ली मार्विन को कॉल लगाती है उसे बता देती है प्लीज एबी को बचा लो विल ने शारल को का मुझे मेरे प्लेन के पास लेकर चलो वो प्लेन से जल्दी से विल को ढूंड सकते है फिससे जो ने विल को कॉल लगाया था जो को प्लेन में है ये समझ में ना आए इसलिए अपने plane का engine burn कर देता है plane नीचे गिर रहा था वैसे यो दोनों बात करते है जो कहता है तुम अपने hotel में रहना कुछ भी करना मत विल सब के लिए हा कहता है phone खतम होने के बाद विल ने जैसे दैसे फिर से अपने plane को control में कर लिया fly करते हुए जो जीस रोड बर है वही पर विल पहुच जाता है जो पहचान गया कि doctor ही है वो कुछ करे इससे पहले केरन उसे मारने लग जाती है काड़ी out of control हो गई और रस्ते की नीचे गिर गई विल सारी टाफिक रोकने के लिए अपने plane को रस्ते पर ही लैंड कर देता है उसके plane से एक गाड़ी टकरा कही थी यह plane फट सकता था पर वो बज़ गया जल्दी से भाग कर वो जो की कार के पास आया यहाँ पर कैरन बेहुच पड़ी थी जो विल को देखकर उसके पैर पर गोली मार देता है उने का इमोजे पूरी लाइफ में हर दिन जिस तरीके से लगता रहता है यही feeling पूरी लाइफ तुमें आएगी विल ने उसे समझाने की कोशिश की कि मैंने तुमारी बेटी को मारा नहीं था पर जो किसे भी बात को मानता नहीं जो बाग कर शेरिल के पास आया और शेरिल के साथ ही एबी थी वो उसे कहता है अब हम तीनों एक साथ रहेंगे यानि कि अपने साथ एबी को भी भगा कर लेकर जाने वाला था शेरल कहती कि यह सब गलत है हमें कर नहीं सकते जो से समझाता है कि हम फैमिली की तरह रहेंगे अचानक से एवी को फिर से अस्तमा की तकलिफ होने लग गई अब कैरन गाड़ी से बाहर आ चुकी थी उसके पास एक गन भी है मार्विन एवी को पने पास ले रहता है विल लंगडाते हुए ही जो से फाइट करने लग गया था इस फाइट के एड में वो को मार डाला वो अबी को मेडिसिन देते है जो ने सब कुछ किया यह सब मार्विन और शैरल नहीं चाहते थे वो यहाँ से भाग जाते है सब कुछ नॉर्मल हुआ विल एबी कैरन फिर से एक साथ है इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज चेस लाइक कर दीजएगा बहुत सारी इस तरह की मूवीज लेकर रात रहता हो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल ने डिविशन आइकोद नावन में मत भूलेगा हम वीज़े मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे